वेल आजकल हर कोई बात कर रहा है कि अपना पैसा आप FD से निकालो और स्टॉक मार्केट में डालना शुरू कर दो अपनी अगर आपने अभी तक SIP शुरू नहीं कर रही तो आप अपने जीवन की सबसे बड़ी गलती कर रहे हो पर यहां पर आपको कुछ फैक्टर समझने पढ़ेंगे बिफोर यू इन्वेस्ट इन स्टॉक मार्केट या एप SIP शुरू करें आपको समझना पढ़ेगा भई करना क्यों है कितना पैसा लगाना है कहां कहां डाइवर्सिफाय करना है बहुत सरे पैरमीटर्स है क्योंकि आप पैसे को लेकर खेल नहीं कर सकते हैं इ हम इंडियन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने की बात करते हैं तो ज्यादातर लोग बात करते हैं इसे इंडिक्स इंवेस्टिंग यहें क्योंकि निफ्टिक इंडिक्स है नसी की ऊपर जो टॉप 50 कमनी है उससे मिलकर निफ्टिए बना होता है तो इंडिया के 1991 में अभी मैं यहाँ पर आ जाता हूँ 1991 के अंदर यह लगबग 26,000 का था और आज भी 27,000 के आसपास है तो आज हम 2023 में खड़े हैं 1991 से लेके 2023 32 साल हो गए इसकी 30 साल की अगर आप रिटर्न देखेंगे तो अल्मोस जीरो आई इसने कुछ रिटर्न दी नहीं दिए अब अगर इसने रिटर्न दी नहीं दिए तो लोग तो बात कर रहे हैं भई निफ्टी बहुत अच्छा रिटर्न देता है बड़ इसने रिटर्न दीए तो आपको समझना पड़ेगा यहांपर रिटर्न क्यों नहीं आए Japan ने क्या perform नहीं किया Japan ने क्या grow नहीं किया ऐसा क्यों हुआ कि इस index ने रिटर्न नहीं दिये और हम बहुत जादा आप्टिमिस्टिक हैं कि निफ्टी बहुत जादा रिटर्न देगा चलिए समझते हैं अब ये जो वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग है, बिकस मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगा, कि आप बहुत कम पैसा लगा के, जैसे 3, 4, 5, 10,000 लगा के, आप लाखों रुपे की वेल्थ क्रियेट कर सकते हो, इन फाक्ट, आप करोड़ों रुपे की वेल्थ क्रियेट कर सकते हो, we'll just talk about that, कैसे होगा, step by step समझेंगे, बड़ सबसे पहले हम जपान का एक्जामपल ले रहते हैं, अब जब मैंने जपान का एक्जामपल ले, यह बड़ा इंट्रस्टिंग केस्टेडी है, तो पिछले कुछ सालों में निफ्टी 15% के रिटरंस दे रहा है, और जपान रिटरंस ही नहीं दे रहा है, पिछले 30 सालों में कुछ रिटरंस नहीं दे तो इसे समझते हैं, क्या होगा है तो सबसे पहले एक चीज है, जो आपको समझना पड़ेगा, इनफ्लेशन को क्यों समझना, इनफ्लेशन में महाई, अब इंडिया के अंदर अगर निफ्टी रिटरंस दे रहा है, तो क्या चीजों के रिट बढ़े हैं, इंडिया के अंदर आप पेट्रोल भरवाते होंगे, आप दूद खरीतते होंगे, इनका प्राइस बड़ा है, आप गएंगे बिल्कुल बड़ा है भी, अगर हम पेट्रोल की बात करें, तो कुछ सालों के अंदर तो डबल हो गया, दूद डबल हो गया, तो इसे हैं हम बोलते हैं, महाई इंफ्लेशन, तो आपको कैसे पता लगेंगा, कितने परसेंट से बड़ रही है, मैं आपको समझाता हूँ, कितने परसेंट से बड़ रही है, अगर आप बैंक्स का, एक एवरेज एवडी का इंटरस रेट देखेंगे, तो आज की रेट में लगबख 7-8 परसेंट का, इवडी में इंटरस मिल रहा है, तो आप समझ लिजे, लगबख इतना ही इंफ्लेशन चल रहा है, तो इंफ्लेशन को जस्ट बीट करते हुए, थोड़ा साथ रेटन दे रही होती है FD, तो अगर आप FD में भी पैसा रखोगे, तो बस पैसा कम नहीं होगा, पर वो कुछ खास बढ़ेगा भी नहीं, तो इसलिए लोग आपको बोलते हैं, कि भीया, आप FD में पैसा बहुत ज़दा मत रखो, आप इंवेस्ट करो, और जगाओं पर जहां पर जहां पर ज़दा रेटन दा सकती है, क्योंकि यहां पर अगर 7-8% का इंफलेशन है, तो FD से तो कुछ होगा नहीं, पर जपान के इंडेक्स ने रिटर्न नहीं दी, तो जपान में इंफलेशन कितना है, आप चेक कीज़एगा, और जपान में महंगाई नहीं बढ़ रही है, पिछले कई सालों से जपान में महंगाई नहीं बढ़ रही है, आप येन की पर्चेजिंग पावर देखेंगे, तो वो डेप्रेशेट नहीं हो रही है, अच्छा ये इंडिया और जपान का एक एक एक्जामबल हुआ, इंफलेशन का, सिमिलरली आपको और भी यहां पर पेरेमीटर्स को समझना पड़ेगा, अगर आप इंडिया में लोन ले ले जाते हैं, तो आपको लगबग कितने परसेंट का ब्याज लगता है, और अगर आप जपैन में लोन लेते हैं, आपको इंडिया में Simple Saving Account में कितना आपको Rate Of Interest मिलता है आपको होगे कहीं 3 मिलता है, कहीं चार मिलता है पाँच मिलता है, तो अगर आपको 4-5% का यहाँ पर अकाउट में पैसा रखने के उपर ब्याज मिल रहा है, जपैन में 0% मिलता है अच्छा आपको एक और चीज़ जान कहरानी होगी अगर यही पैसे एक्जामबल आपके पर एक करोड रुपय है और आप सुजलेंड में रखते हो तो वहां पर आप नगीटिव रेट और नगीटिव रेट आप इंट्रस्ट अब नेगेटिव रेट अफट उंट्रस्ट का मदलाव एक क्लोड रहोंगे तो बढ़ना छोड़ो वह कम हो जाएगा अब नेगेटिव क्यों है क्योंकि उनका जो आप करणसी डेपरिशेशन देखो वह बहु पर rate of interest मिल रहे है 20 से भी जादा तो अगर 20% का fd में rate of interest मिल रहा है तो आपको यह चीज समझ आ गई, जहां पर fd में बहुत जादा rate of interest मिल रहा है, वहां पर महंगाई भी बहुत ज़ादा है महापे महंगाई भी 20% गास बढ़ रही है जिन आपको economies के अंदर दिखता है कि FD में बहुत सब्धा rate of interest मिल रहा है इसका मतलब भी नहीं आप इंडिया से सारा पैसे निगालो और रहे मैं तो एफरिका में इंवेस्ट करूँगा तो यह कुछ important चीज़ हैं जो आपको समझना है अब यहां से एक second question आता है कि अगर मुझे महंगाई 78% के जाब से बढ़ रही है तो मेरा पैसा कितने परसेंट के जाब से बढ़ना चाहिए definitely इससे ज़ादा अगर आपको देख रहा है 78% के जाब से महंगाई है तो आप FD में रखके क्या करोगे ऐसा नहीं FD में बिल्कुल ही invest नहीं करना FD में भी invest करना है but you'll have to think about it अभी मैं आपको इसका answer बिल्कुल end में दूँगा कि FD में रखना तो कितना रखना है और आपका पैसा grow कैसे होगा so मेरा सबसे पहला सवाल आता है inflation से ज़्यादा मुझे rate of interest मिले ज़्यादा कितना हो सकता है यह आपके उपर है so there is a simple rule of 72 अब rule of 72 क्या कहता है यह compounding के लिए सबसे simple principle है कि आपको मालीजे 12% का rate of interest मिलता है तो आप 72 से divide कर लिजे तो roughly 6 सालों में आपका पैसा double हो जाएगा so अगर आज आप 2.5 लाख रुपया invest करोगे एक बार में लंसम में और आपको 12% का ब्याज मिल जा है तो 2.5 लाख रुपया 5 लाख हो जाएगा 6 साल में अगले 6 सालों में 10 हो जाएगा उसके अगले 6 सालों में 20 हो जाएगा उसके अगले 6 सालों में 40 हो जाएगा और ये भी सेम प्रिंसिपल है जिससे एक आदमी अमीर बनता है तो ये प्रिंसिपल को हमें समझना जरूरी है आप सिंबल सी चीज़े है कहां मिलेगा इससे ज़्यादा rate of interest मैं कहां पैसा लगाओ सबसे पहली चीज है मत लगाओ पैसा जब तक आप इसे नहीं समझते जो मैं आप बताने वाला हूँ investing से पहले आपको दो चीजे को समझना पड़ेगा कि investing क्यों करनी है और कितने time के लिए करनी है investing क्यों करनी है मतलब अगर आज आप पैसा लगा रहे हो क्यों invest करने आपको ठीक है आपको पैसा बढ़ जाए और आप कितना चाहते हो पैसा बढ़जा और कितने time में बढ़ जाए अगर आपकी कोई immediate requirement है आपको लगना नहीं भी मुझे छे मीने माट मीने में साल बर में पैसे की जुदत पड़ेगी तो मैं आपको वान करूंगा आप स्टॉक मार्केट से दूर रहो आप स्टॉक में पैसा बिलकुल मत लगाना क्योंकि साल भर के अन्δर मांक्ष करेक्ट भी हो सकती है बढ़ भी सकती है गड़बी थो यह तो यहां पे एक हाइर रिस्क रहता है तो सकता है अपको जूरुत थी पैस हो कि आ gang are रुपे डाल दिया और एक साल के अंदर मार्केट ने अच्छे रिटरंजी नी थी हो सकता है करेक्शन आ गया तो अगर आपका दस लाग आट लग हो गया तो आपको लगेगा यारे मैंने तो गलती कर दी पैसा लगा के स्टॉक्स में आपकी इमेडियेट रिक्वाइमेंट क्योंकि कम से कम आपका इंफलेशन से प्रोटेक्शन मिल रहा है पैसा कम नहीं हो रहा है और आपको एमेर्जंसी फंड के लिए अपकी लगबग 6 महीने की मंथली इंकम मिनीमम आपके पास सेफ रहनी चाहिए इन सम्तिंग लाइक एफडी लाइक इंस्टॉमेंट ऐसी ची चॉक मारकेट में ने रह सकते हैं यह निहीं हो सकता कि मैं सारा पैसे यहां पे लगा दो आप बहुत जादा रिस्क इस चीज़ के लिए नहीं ले सकते तो यह बल्कु सेफ चीज होगी पर आप आजाते हैं थोड़ा सा लॉंग टॉम और आईज़े जहां पे आप कहते हो मेरे को 5-10 साल के लिए इनवेस्ट करना है तो इसके लिए मैं आपको कुछ और बताऊंगा और अगर आप मुझे बोलोगे 2-5 साल के लिए इनवेस्ट करना है तो इसके लिए मैं आपको कुछ और बताऊंगा तो इन तीनों के लिए मेरे पास आपके लिए डिफरेंट नहीं पर भी आप अपने financial advisor से जरूर बात कीजएगा, सुब हम आगे बढ़ते हैं, जब मैं बोल रहा हूँ, यह अलगल horizon है, तो इसको समझे, मैं आपको बताता हूँ, जब आप, यहाँ पर समझते हो, stock market को, तो stock market, basically, एक ऐसी market है, जहाँ पर आप stocks खरी सकते हो, stocks को बेज सकते हो, stocks क्या होता है, companyों में हिस्सेदारी, अब यहाँ पर, बहुत ज़दा chances है, कि Indian economy आने वाले टाइम में, बहुत ज़दा flourish कर सकती है, उसके सबसे बड़े reasons क्या है, हमारे पर population बहुत ज़दा है, यह population जैसे से बड़ेगी, इसे रोटी, कपड़ा, मकान, mobile phone, आप कह सकते हो, घूमना फिरना, हर चीज़ की ज़रूत है, तो कोई भी industry, इंडिया के अंदर आके, अगर वो masses के लिए काम करती है, तो बहुत अच्छा पैसा कमाने वाले है, लोग हमेशा पैसा देंगे, और companies पैसा कमाएंगी, companies पैसा कमाएंगी, companies grow करेंगी, हमारी economy grow करेंगी, तो बिल्कुँ simple चीज़ है, इससे simple logic मैं आपको नहीं बता सकता, तो हमारे पास, बहुत ज़दा capacity है, grow करने की, क्योंकि हमारे बहुत ज़दा capacity है, grow करने की, तो अब आपको समझना पड़ेगा, stock market के अंदर भी, तीन तरीकी की कमपनियां होती है, एक होती है, large cap companies, large cap क्या होती है, जिनकी market capitalization बहुत ज़दा है, तो 50 फिफिफिफिट के अंदर, उने इसे समझेगा, मैं क्या बोलता हूँ, जो small cap companies है, जिनकी market capitalization बहुत कम है, वो basically घोड़े है, जो mid cap है, यह उंट है, और जो लार्ज cap है हाथी है, अब हाथी बहुत दूर तक चल सकता है, बढ़ चलता धीरे-धीरे है, उट हाथी से तेज भाग सकता है, और घोड़ा तो बहुत ही तेज भाग सकता है, पर आपको समझना पढ़ेगा, घोड़ों में बहुत सरे गदे भी होते हैं, पर अगर आप long term के लिए invest करना चाते हो, तो जो 15-20 साल का time horizon है, तो small cap companies, आपको exceptional returns दे सकती है, तो जहां पर हम 12% की बात कर रहे हैं, आपको 15-20% या उससे भी ज़्यादा returns मिल सकती हैं over the years, तो अगर example के लिए आपको 12 की जगह, rule of 72 की बात कर रहा हूं, 24% की return मिल गई, तो आपका पैसा, जो double हो रहा था, 6 सालों में, वो 3 साल में होना शुरू हो जाएगा, and then you can see the magic, because, मैंने example दिया था, ठाही लग का 5 लग, 5 लग का 10 लग, तो 6-6 साल में हो रहा था, वो 3-3 साल में होना शुरू हो जाएगा, तो compounding can become fast, तो इमेड़ेटली नहीं होता, over the years की return, आपको लगबग 20% तक की भी मिल सकते है, small caps में, ऐसे बहुत सारे mutual funds है, जिनका C.A.G.R., compounded annual growth rate, जो है 20%, in fact 25%, उससे भी जाता है, तो यह हो गया, एक simple सी चीज, दूसरा concept किया है, जब आप invest कर रहे हो, 5 से 10 सल के horizon के लिए, you can consider mid cap, और flexi cap companies, अब flexi cap में और mid cap में एक फरग होता है, यह basically mutual funds के लिए हो गया, अगर आप SIP करना चाहते हैं, तो in fact आप invest भी करना चाहते हैं, तो flexi cap basically mutual funds होते हैं, वो mutual funds, mid cap में क्या हो गया, अगर mid cap mutual fund है, तो जालतर mid cap companies में पैसा लगाएगा, और flexi cap के लिए ऐसा नहीं है, वो small में भी लगा सकता है, mid में भी लगा सकता है, और large में भी लगा सकता है, पर अगर आपका time horizon 2-5 साल का है, तो आपको large cap companies consider करने चाहिए, क्योंकि यहाँ पर क्या है, अगर market में correction आता है, तो जो small cap companies हैं वो बहुत ज़्यादा तूट सकती है, पर यहाँ पर large cap companies के जो share prices हैं, वो बहुत ज़्यादा नहीं तूटते हैं, यह एक important चीज है, बढ़ेंगे भी तीरी तीरे, तूटेंगे भी तीरी तीरे, small cap में बढ़ेंगे भी तेज़, और तूटेंगे भी तेज, long term के अंदर, small cap से बढ़िया कुछ नहीं है, पर short term के अंदर, you should consider large cap companies, तो यह एक basic चीज है, जो आपको समझने ज़रूरी है, अब इसके basis पे, आपको example के लिए, मैं आपको angel 1 recommend करना चाहूँगा, आप angel 1 पर जाके, फ्री में अपना dmidcom trading account खोल सकते हो, यहाँ पर important के है, आप angel 1 पर, stock market में invest भी कर सकते हो, SIP भी शुरू कर सकते हो, अगर आप तलको trade करना चाहते हैं, आप trade भी कर सकते हैं, फ्री में अखोल जाएगा, link description comment box में है, अब, आप angel 1 पर simply जाके, सर्च कर सकते हो, mutual fund सर्च कर सकते हो, small cap mutual funds, large cap mutual funds, mid cap, flexi cap mutual funds, and आप अपनी SIP शुरू कर सकते हो, मैं आपको SIP की power देखाता हूँ, SIP की power, आपने सुना तो है, पर अब आपको समझ आ रहा है, इन्वेस्ट कहां करना है, और यहां पर जपान का जो example मैंने लिया था, यह बहुत important example है, क्योंकि आपको बहुत जगह पर लोग बोलेंगे भी, अगर आप इंडेक्स में इन्वेस्ट करते हो, तो 0% return मिली है, तो क्या फाइदा है, आपको समझना पड़ेगा, उनकी economy अलग है, इंडियन economy के अंदर potential बहुत ज़ादा है, एक्जामबल के लिए आप SIP चूज करते हो, तो 3500 रुपे महीने की ही SIP, अगर आपको example 15% के return मिल जाते हैं, लॉंग टर्म में तो मैंने आपको बता दिया, कि small gap, flexible gap के अंदर, आपको 15% तक के return मिल सकते हैं, और अगर आपका investment period से 10 सालों का भी है, तो 10 साल के अंदर होगा क्या, आपका 3500 रुपे महीने का ही investment, आपका almost 10 लाग रुपया बन जाएगा, 9.8 लाग रुपी आपको यहाँ पर देख रहा है, कि यह आपका expected amount हो गया है, पर यही पर सिफ टाइम चेंज करने से गेम चेंज हो जाता है, अभी अगर 10 सालों के अंदर आपको यहाँ पर देख रहा है, 9.8 लाग तो compounding का magic क्या है, अगर मैं आपके बोलू 30 साल में, यह पैसा कितना हो जाएगा, 10 सालों के अंदर 3500 रुपे की investment, almost 10 लाग हो रही है, तो दिमाग में एक simple सा कोशन क्या आता है, 10 साल में 10 लाग, 20 साल में 20 लाग और 30 साल में 30 लाग, अगर आप ऐसा सोच रहे हो, अब गलस सोच रहे हो, क्योंकि यहाँ पर जादू देखो, यह 30 एर्स करते ही, calculate करते ही, यहाँ पर गेम हो जाएगा, धाई करोड, अब यह 30 लाग नहीं है, this is the magic, और यही magic, आपको समझना है, कि जो compounding है ना, वो इसी तरीके से काम करती है, हो सकता है, आप यह figure देखके हरान हो रहे हो, पर यह calculator आपको इंटरनेट पर मिल जाएगा, आप जाके खुद calculate कीजिए, तो यह 3500 रुपे का example है, किसी की capacity 35,000 की भी हो सकती है, तो धाई करोड के जगा, 25 करोड रुपेया है, अलमुस 24 करोड रुपेया आपको देख रहा है, तो 24.5 करोड रुपेया, आपको यहाँ पर देख रहा है, तो यह गलत नहीं देख रहा, अगर आपको 15% की रिटर्न मिली, 30 सालों के जाप से, तो 35,000 की आपकी SIP, आपको अलमुस 24 करोड रुपेया कमा के दे सकती है, अब you figure out yourself, कि भाई आप 35,000 रुपेया इन्वेस्ट कर सकते हो, 500 रुपेया महिना भी 35,000 रुपेया बनता है, आज 500 रुपेया कब खर्च हो जाता है, मैं नहीं पता लगता, पर अगर एक अच्छी आदर डाली जाए, और इन्वेस्टमेंट शुरू की जाए, तो आप अपने आने वाली जनरेशन के लिए बहुत कुछ कड़ सकते हो, अब definitely 30 साल एक बड़ा होराईजन है, पर आप अपने गोल्स के हिसाब से सोचिए, किस के लिए इन्वेस्ट करना है, अपने लिए, अपने लिए करना है, तब भी ये 30 साल की जहाँ, ये ये 5 साल भी हो सकते हैं, 10 साल भी हो सकते हैं, आपकी गोल्स के कॉर्डिंग, पर आपका पैसा बड़ेगा, अगर आप इन्वेस्ट करोगे, क्योंकि अगर आपने इन्वेस्टमेंट नहीं किया, तो अभी आपने रूल ओफ 72 को समझा, कि रूल ओफ 72 कहता है, अभी मैं रूल ओफ 72 दुबारा समझा रहा हूँ, रूल ओफ 72 कहता है, कि अगर आपको 12 परसेंट के हिसाब से, इंटरस्ट मिल रहा था, तो 6 साल में पैसा डबल हो रहा था, ठीक है, आपने भी समझा था, अब मैं आपको एक सवाल पूछता हूँ, आज आज आपके पास घर में पैसा जुड़ा हुआ है, वो होगता है, आज आज आपके पास 10 लाख रुपे अल्वी जुड़ा हो, मैंने एक्जामपल ले लिया, 10 लाख रुपे जुड़ा हुआ है आज आपने पास, मुझे आप बस इतना बताईए, कि अगर ब्याज नहीं मिला, पैसा जुड़ा हुआ है, और महंगाई बढ़ती रही, हम वस के सिनारियो ले ले लेते हैं, कि 7% के हिसाब से, इन्फलेशन बढ़ता रहा, तो अगले 10 सालों में, 10 एर्ज के अंदर, ये आपका 10 लाख रुपया कितना रह जाएगा, तो आप इसकी केल्कुलेशन करते रहें ने, मैं आपको आंसर देते तो, या आदा हो जाएगा, ये 5 लाख रुपय की वैलियो रहे जाएगी इसकी सर्फ, और अगले 20 सालों के अंदर, ये इसकी भी आदी हो जाएगी, वन फोर्थ हो जाएगी, ये सीज़न सर्फ 2 लाख रुपय मचेगा, तो हमने जब 2 लाख का, हमने का 5 लाख हो जाएगा, 10 लाख हो जाएगा, तो एक कम भी वैसे ही हो रहा है, अगर आपने पैसे को बढ़ाना नहीं सीखा, तो आटोमेटिकली जो आपके पर जुड़ा हुआ है, वो कम होता हुआ शुरू हो जाएगा, और कमपाउंडिंग को आप अपने अगेंस में यूज़ करने वाले हो, तो आज आप क्या करने वाले हो, आप एक स्मार्ट इन्वेस्टर बनने वाले हो, ये कमपाउंडिंग को अपने अगेंस में यूज़ करने वाले हो, कॉमेंट करके जुरू बताइएगा, powerful videos आप मिस्स कर देंगे, so click on the bell icon, I will see you in the next video, till that I am you go self-made and Jai Hind